दोस्तों, जब धान खरीदने हेतु किसान पंजीकरण करवा लेते हैं तो पंजीकरण करने के बाद से वह वेरीफाइड होता है, यानी कि वह सत्यापित होता है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा जो पंजीकरण किया हुआ है वह सत्यापित हो गया है? आज की इस वीडियो में हम लोग यही सीखेंगे कि जो हमारा पंजीकरण किसान, जो किसान पंजीकरण है वह सत्यापित किस तरह हम देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि आप लैपटॉप या कंप्यूटर से जो भी आपका सिस्टम है उससे देखना चाहते हैं तो अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लीजिएगा। यदि mobile से देखना चाहते हैं तो क्रोम ब्राउज़र ओपन करके उसको डेस्कटॉप साइट कर लीजिएगा और इसके सर्च बॉक्स में हम टाइप करेंगे उत्तर प्रदेश खाद। इतना लिखने के बाद से दोस्तों इसको हम सर्च करेंगे, जो आपको ऊपर देखने को मिल रहा है हिंदी में होम उत्तर प्रदेश खाद्य एवं रसद विभाग की करके कुछ लिखा हुआ है और उसके ऊपर कुछ साइट दिया है जो इसका ऑफिशियल साइट है। तो इसके ऑफिशियल साइट से भी हम डायरेक्ट जा सकते हैं। तो चलिए हम इसको नेक्स्ट न्यू पेज लेकर इस पर हम ऑफिशियल साइट डालकर उसको भी देख लेते हैं। तो ऑफिशियल साइट फ़िलहाल आपको डेस्कटॉप पे दिख रहा है। इसको टाइप करने के बाद से ऑफिशियल साइट पे हम डायरेक्ट उस साइट पे जा सकते हैं। यदि आपको ऑफिशियल साइट नहीं मिल रहा है तो उत्तर प्रदेश खाद लिखकर आप सर्च कर सकते हैं, दोनों में से कोई एक कर सकते हैं। तो फिलहाल देखिए, जैसे मैंने ऑफिशियल साइट डाला वो डायरेक्ट वेबसाइट पे हमको भेज दिया है, यानी कि उत्तर प्रदेश खाद्य एवं रसद विभाग साइट पे भेज दिया है। यदि हम जो पिछला हम बताए हैं इसके माध्यम से जाना चाहते हैं तो होम उत्तर प्रदेश क्लिक करने के बाद से आप उसी पे जा सकते हैं। तो यहाँ से दोनों साइड से आप जा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर देखिए आपको अनेक विकल्प दिखेगा। जो सबसे फर्स्ट विकल्प है खरीद हेतु किसान पंजीकरण, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा, जो धान खरीद हेतु किसान पंजीकरण लिखा है उस पर हम क्लिक कर देंगे। तो आपको कई स्टेप में आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें से पाँचवा स्टेप पे जो पंजीकरण फाइल प्रिंट है उस पर हम क्लिक करेंगे, जिसमें से आपको ऑप्शन मिलेगा आधार संख्या भरने के लिए, कैप्चर कोड भरने के लिए। तो इसमें आप आधार संख्या और कैप्चर कोड दोनों भर लीजिएगा। दोस्तों, जो आधार संख्या आपको भरना है, जिस आधार को से आपका पंजीकरण हुआ है उसी का आधार आपको डालना है। यदि आप किसी अन्य का आधार डालते हैं, यदि उनका पंजीकरण नहीं हुआ है तो शो नहीं करेगा, एरर हो जाएगा। तो आपको जो भी आधार डालना है, यानी कि जिनका हुआ है उन्हीं का करना है। तो फिलहाल देखिए, जैसे मैंने अपना आधार सब कुछ डाल दिया है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा हमारा फाइल खुल गया है। और यह हमारा जो लास्ट ऑप्शन है इसमें लिखा है खतौनी नाम सत्यापित की स्थिति, यहाँ पर लंबित लिखा है, यानी कि अभी हमारा सत्यापित नहीं हुआ है। दोस्तों, जैसे ही वहाँ से वेरीफाइड हो जाता है, सत्यापित हो जाता है, तो लंबित की जगह पे सत्यापित यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो फिलहाल अभी हमारा सत्यापित नहीं हुआ है, इसलिए अभी हमारा नहीं लिखा है।
दोस्तों, इस प्रकार हम खरीद हेतु किसान पंजीकरण जो धान का हम लोग किए हैं पता कर सकते हैं कि सत्यापित हुआ है कि नहीं हुआ है। चाहे आप mobile से भी, चाहे वो सिस्टम या जो लैपटॉप है आप उससे भी पता कर सकते हैं। जो मैंने पीछे बताया है आप उसी तरह फॉलो कीजिएगा। दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। यदि पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।